Study point. प्यारे दोस्तों, मैं प्रदीप सर आज हम क्लास लेके आए हुए हैं JTET एग्जाम में पूछे जाने वाले कुछ बाल विकास शिक्षा शास्त्र के महत्वपूर्ण प्रश्न। जैसा कि देख रहे हैं दोस्तों, क्वेश्चन आपके पास है, बच्चे की बुद्धि लब्धि 90 से 110 के मध्य है तो वह बच्चा क्या कहलाएगा? तो इसके लिए कुछ ऑप्शन के पास ऑप्शन भी चाहिए। तो ये रहा ऑप्शन, समान बुद्धि कहते हैं, या प्रखर बुद्धि कहते हैं, या उत्कृष्ट बुद्धि कहते हैं, या दोस्तों प्रतिभाशाली बुद्धि कहते हैं। तो आपको बताना है रेशियो क्या कर रहा है कि 90 से 110 के मध्य में यदि बुद्धि लब्धि रहे, आईक्यू रहे, तो वैसे बच्चों को क्या कहेंगे। तो बच्चों ऐसे जो क्वेश्चन देखते हैं तो बच्चे के संबंध में क्वेश्चन को पूछे जाते हैं। तो इसके लिए सही आंसर क्या होगा आप बता सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन, समान बुद्धि कहा जाता है। यदि 90 से 110 के मध्य में वो बच्चे रहे आईक्यू तो उसको सामान्य बुद्धि कहा जाता है। और इसका विस्तार video अगर चाहिए तो ज़रूर से ज़रूर video को कमेंट करें और video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जैसा कि देख रहे हैं दोस्तों, क्वेश्चन आपके पास है कि बच्चे के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम कितने वर्ष के बच्चे के लिए लागू होता है? यानी निःशुल्क किताब जो मिला जाता है वो कितने वर्ष के लिए बच्चे के लिए लागू होता है? तो उसके लिए ऑप्शन क्या रहेगा? छः से चौदह वर्ष होता है, सात से तेरह वर्ष होता है, या पाँच से ग्यारह वर्ष होता है, या छः से बारह वर्ष होता है। तो दोस्तों इसके लिए सही आंसर होगा option number A is right answer. छः से चौदह वर्ष के जो बच्चे हैं उसके लिए निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम लागू किया गया है। जैसा कि देख रहे हो दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, एक बच्चे की बुद्धि और विकास के अध्ययन की सर्वाधिक अच्छी विधि कौन सी है? यानी कह रहे हैं बच्चे के बारे में हम डेवलप करेंगे तो उसके लिए कौन सा मेथड होगा सबसे उपयुक्त? तो मनोविश्लेषण विधि का प्रयोग करेंगे, या तुलनात्मक विधि का प्रयोग करेंगे, या विकासीय विधि का प्रयोग करेंगे, या सांख्यिकी विधि का प्रयोग करेंगे। तो दोस्तों प्यारे शिक्षकगण ध्यान रहे, ये जब भी क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं ये बच्चे से रिलेटेड क्वेश्चन अधिकतर पूछे जाते हैं। तो जहाँ भी बच्चे की विकास की बात कही जाए, वृद्धि और विकास की बात कही जाए, तो याद रखिए सीधा विकासीय विधि का प्रयोग किया जाएगा, बाकी मनोविश्लेषण, तुलनात्मक या सांख्यिकी विधि का प्रयोग हम नहीं करेंगे। तो I hope को आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों इसके लिए सही आंसर होगा option number C is right answer. जैसा कि देख रहे हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है कि गार्डनर ने सात बुद्धि का अधिनियम निर्धारित किया था, इनमें से कौन सा नहीं है ये पूछा गया है। तो आपके पास ऑप्शन है स्थान संबंधी बुद्धि, या भावात्मक बुद्धि, या अंतर्व्यक्तिक बुद्धि, या आपका भाषात्मक बुद्धि। तो ये इसमें से चार ऑप्शन को चुनना है दोस्तों। इसके लिए सही आंसर क्या होगा आप जल्दी से कमेंट करें। इसके लिए दोस्तों सही आंसर होगा option number B is right, भावात्मक बुद्धि। गार्डनर ने सात बुद्धि का अधिनियम दिया था, जिनमें से यह भावात्मक बुद्धि का प्रयोग नहीं किया गया है मेथड को। जैसा कि देख रहे हैं दोस्तों, क्वेश्चन आपके पास है, यदि एक बच्चे की मानसिक आयु पाँच वर्ष तथा वास्तविक आयु चार वर्ष है तो उस बच्चे की बुद्धि लब्धि क्या होगी, ये आपसे पूछा गया है। तो दोस्तों इसको निकालेंगे कैसे, इसके लिए मेथड भी है, तो उस मेथड को आप जानना चाहते हैं तो कमेंट जरूर करें। तो इसके लिए आपका ऑप्शन है 125, अस्सी, एक सौ बीस या एक सौ। तो दोस्तों यदि एक बच्चे की मानसिक आयु पाँच वर्ष तथा वास्तविक आयु चार वर्ष है, उसकी बुद्धि लब्धि आईक्यू होगी 125। दोस्तों इसको निकालने का भी सूत्र है, उस सूत्र को आप जानना चाह रहे हैं तो जरूर से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इस क्वेश्चन की बात करें कि मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, यह किसने कहा था दोस्तों, ये पूछा गया है। तो इसके लिए सही आंसर चुनना है। बी एन झा ने कहा था, स्किनर ने कहा था, या डेविस ने कहा था, या वुडवर्थ ने कहा था। तो मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, ये किसने कहा था? इसने स्किनर ने कहा था। तो ऑप्शन नंबर बी आपके लिए दोस्तों सही रहेगा। जैसा कि देख रहे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है कि हिंदी अक्षरों को बालक किस आयु में पहचानने लगते हैं, आपको बताना है। तो ऑप्शन आपके पास क्या रहेगा? ऑप्शन आपके पास है तीन वर्ष में, ऑप्शन है चार वर्ष में, ऑप्शन है पाँच वर्ष में, ऑप्शन है छः वर्ष में। यानी हिंदी अक्षरों को बालक किस आयु में पहचानने लगते हैं? तो सही आंसर होगा option number five E, option number C, यानी पाँच वर्ष में बच्चे हिंदी अक्षरों को अच्छी तरह से पहचानने का प्रयास करने लगते हैं। Option number C is right answer. जैसा कि देख रहे हैं दोस्तों क्वेश्चन आपके पास कि एलिसिया क्या है, तो ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, ये कौन सी बीमारी होती है? तो पढ़ने की अक्षमता या लिखने की अक्षमता को कहते हैं, या सीखने की अक्षमता को कहते हैं, या सुनने की अक्षमता को कहते हैं। तो पढ़ने की अक्षमता को दोस्तों क्या कहते हैं? एलिसिया कहते हैं। Option number A is right answer. जैसा कि देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, पियाजे की औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था किस आयु अवधि तक मानी जाती है? तो आपके पास ऑप्शन क्या रहेगा? ऑप्शन आपके पास रहेगा दो वर्ष तक, सात वर्ष तक, या सात से ग्यारह वर्ष तक, या ग्यारह से पंद्रह वर्ष तक। तो पियाजे की औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था जो कही जाती है वो ग्यारह से पंद्रह वर्ष के बीच में मानी जाती है। तो ऑप्शन नंबर डी दोस्तों आपके लिए सही रहेगा। जैसा कि देख रहे हैं क्वेश्चन यहाँ है कि गर्भ में बालक को विकसित होने में कितना दिन लगता है? तो आपके पास चार ऑप्शन रहेगा। जैसा कि देख रहे हैं 150 लगता है, 150 दिन, 280 दिन, या 390 दिन, या 460 दिन। तो दोस्तों इसका कमेंट सेक्शन में इसका जवाब दें कि सही आंसर क्या होगा। अगर आज का क्लास आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहा तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पर नहीं तो इसी तरह latest update पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और आपका सुझाव सादर आमंत्रित है, आप सुझाव अवश्य दें। Thank you very much.